डियर स्टुडेंट गायत्री स्कुल के यूट्यूब चैनल में आपका सागत है और आज हम सिमिलरिटी चैप्टर 11 सिमिलरिटी बता रहे हैं तो इसमें पहले तो आपको एक प्रमी बताएंगे 11.1 और पहले ये देखो सिमिलरिटी किसे कहते हैं समरूपता क्या होती है जैसे दो तरोज होते हैं जैसे मालो ये तरोज है ABC और दूसरा तरोज है जैसे PQR अब ये ये ना सिमिलर कब होंगे समरूप कब होंगे या तो ये कौन है ना इनके बराबर हों एक कौन है ना वो P के बराबर है और B कौन है Q के बराबर और C कौन है R के बराबर कौन बराबर हों भुजाओं के अनुपात बराबर हों नमबर एक ये और भुजाओं के अनुपात बजाओं के अनुपात मतलब AB बटे PQ करें तो ये BC बटे QR और ये AC बटे PR ये इसके अनुपात बरावर होने चाहिए और ये कौण बरावर हों बजाओं के अनुपात बरावर हों सबरूपता की पहचान ये होती है दो तरवज के कौण समान होती है कौण समान होती है तथा बजाओं के अनुपात बरावर होती है बजाओं अनुपात बरावर होती है ठीक है ये सिमिलर जब होती है ठीक है एक तो ये कंडीशन है अब मालोग और सिमिलर करने के लिए तीन नियमे अ हमारे पास नियम है इसके तीन एक तो ये यह कौन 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 तीनों कौन बराबर हो इसके भी और इसके भी तो सिमिलर होता है दूसरा दो कौन बराबर हो तो सिमिलर होता है मालों इसका एक ये कौन इसके बराबर इसका ये कौन बराबर नहीं हो तो बराबर ही माना जाएगा और तीसरी कंडिशन इसकी तीसरी कंडिश में यह है कि एक तरवज के दूसरे तरवज से कौन बराबर हो जैसे सब्सक्राइट यह वाली भजा और यह वाली भजा इसकी यह वाली भजा और यह वाली भजा इनके के अलोपात बराबर यानी एबी यह ना में संब्सक्राइट करते है संब्सक्राइट का मतलब आप यह समझे लो जिसके रूप एक जैसे हैं लेकिन छोटे बड़े हो सकते हैं ठीक से तो शमरूपता की जो नियम है यह वाले नियम लगतें यह 3 वाले नियम लगतें और सम्ण Chaos अगर 2 थर्वश वह हो तर्वश होम महन लो यह वाला थर्वश है न तर्वश ABC यह संब्रूप है P की वार की तो यह होता है कौन बरावर होते हैं और बजाओं के अनपत बरावर होते हैं यह सिस्टम होता है ठीक है ना समरूपता सित करने का ये ये क्योंकि दो त्रोज के कौनों का योग इसक्रावसी होता है और तीसरी कंडिशन इस नहीं हम से समरूप होते हैं कि यह बीब कौन है ना यह क्यों कोन के बराबर हैं और यह कौन जिससे वना इस वजा से इस से यह वना इस वजा से इस से तो इनके अलबाद बराबर होनी चाह一定要 ठीक है अब मैं आपको 11.1 प्रमे बताऊंगा ग्यारे पॉंट एक परमे है ना बेरी वरी इंपोरेंट परमे है पहली परमे है और आ सकती है अब की बार बोड़ एक्जाम है क्योंगे पिछली बार है ना पिछली बार बारे पॉंट आठाई थी उससे पहले तेरे पॉंट चारा आई थी तो तेरे में चैप्र से भी आ गई है बारे में चैप्र से भी आ गई है अब ग्यारे में चैप्र से नहीं आई है तो ग्यारे में चैप्र से अब की बार आईगी जै नमबर में तो 11.1 प्रमे समरूपता यह है ना आधार भूत समानपाथी प्रमे कहते हैं इसको आधार भूत समानपाथी प्रमे और यह प्रमे होती क्या है प्रमे आप ऐसे समझे लो कॉस्टन लिखा हुआ ऐसा आएगा किसी तरवुज की एक भुजा के समानंतर किसी तरूज की एक वजा के समाना अंतर खीची गई रेखा खीची गई रेखा सेज दोनों बजाओं को समाना अंतर पर भाज़त करती है सेज दोनों बजाओं को समान अनुपात में विभाज़त करती है समान अनुपात में विभाज़त करती है यह कोशन इस टाइक पर लिखा हुआ आएगा तुमारा प्रमे सिद्ध करने के लिए अब इसको आपको सिद्ध कैसे करना है तो यहाँ देखिए एक तिर्वुजय यह वाला मालो यह तिर्वुजय तुमारा ABC और BC के समानंतर हमने यहाँ रेखा खीची यह इसके समानंतर यह खीची है तो हमें यह सिद्ध करना यह बटे यह बरावर यह बटे यह होगा तो यहाँ देखो दिया है हमें अब इस कोशन को हल करना है सबसे पहले लिखा जाता है दिया है तो दिया में लिखा जाएगा तिर्बोज ABC जिसमें DE है न वो समानंतर है ABC के सही है यह दिया है अब हमें सिद्ध क्या करना है इसमें सिद्ध करना है हमें AD बटे DB बराबर होगा AE बटे EC यह हमें सिद्ध करना है AD बटे DB बराबर AD बटे DB बराबर AE बटे EC यह सिद्ध करना है अब वो इसकी रचना देख लो थोड़ा सा रचना में हमें यहां से देखिए यहां से B से तो C को मिलाएंगे और D से C को मिलाएंगे B से E को मिलाएंगे अब यहां से E से AB पे लंब डालेंगे यह लंब है और इस से इस पे लंब डालेंगे AC के यह मालू F है और यह मालू G है तो यह हमें रचना करनी है तो रचना में डॉट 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 करते हैं तो यहां देखिए हमने क्या किया B, E तथा CD को मिलाया एक तो हमने B, E और CD को मिलाया है और दूसरा हमने AB पे लंब डाला E, F E, F है ना ओ, लंब डाला है हमने AB पे तथा दूसरा यहां से D, G D, G लंब डाला है हमने AC पे तो यह हमने रचना की ठीक है अब इसके बाद में उपत्ती देखिए तो उपत्ती चलो इदर साड में देख लो उपत्ती तो उपत्ती में देखिए उपत्ती में यहां से आपको यह लिखना है एक ही आधार जैसे आधार यह है एक एक ही आधार तथा दो समानंतर रेखाओं के बीच बने यह तरवज एक तो यह वाला तरवज यह वाला और एक यह तरवज यह वाला इसके छे तरवज बराबर होती हैं तो यहां लिखो दो एक ही आधार तथा दो समानंतर रेखाओं के मद्य बने तरवज के छेत्रफल समान होती हैं तो अतह यहां लिखेंगे कौन-कौन छेत्रफल समान होंगे बी डी ए तरवज बी डी ए का छेत्रफल बी डी ए का छेत्रफल बराबर होगा तरवज और अफ्य दी ए का छेत्रफल इसकी इस समी करने की हमें जरूरत है लाइस्ट में ठीक है अब वो यहां से देखिए अब लिखेंगे त्रवोज ए डी इका छेत्रफल त्रवोज ए डी इका छेत्रफल बटे त्रवोज बी डी इ का छेत्रफल त्रवोज का छेत्रफल जब हम निकालते हैं तो त्रवोज का छेत्रफल दो होता है एक बटे दो आधार वोना लंबवत हुचाई तो एक बटे दो आधार अब इस त्रवोज के छेत्रफल में हमने यह आधार लिया एडी और लंबबद उचाई इस पर लंबबद उचाई है EF यहाँ पर लेंगे तो यहाँ पर यह बाला तरवोज है तो एक बड़े दो आधाल लेंगे डी वी एक बड़े दो आधाल लेंगे बीडी और लंबबद उचाई आएगी इसमें वोई EF अब आप कहोगे सर ये तो इस तरवज के अंदर है भी नहीं ये लंबवत उचाई कैसे होगी तो आप ये देख लो ये तरवज मालो इसका छेत्रफल हम निकालना है इसका इसका हमें छेत्रफल निकालना है तो आधार तो यही लेंगे BC और लंबबत उचाई यहां से इधर आएगी है यह लंबबत उचाई होगी यह AD लंबबत उचाई होगी क्योंकि तरोज है ना और इधर साइट से इधर है तो लंबबत उचाई ऐसे होती है ऐसे ही आप यह देख लो यह लंबबत उचाहिए है ना यह वाली EF यह इस पूरी लाइन पर लंबबत है तो इस तरोज में भी यह काम करेगी और इस वाले तरोज में भी यही काम करेगी ठिक है तो यह आएगा भाई इससे इसको काट दिया हमने 1 बटे 2 से 1 बटे 2 तो यह आया भाई दूसरा संदीका अब ऐसे ही हम तीसरा करेंगे तो तरबुज A, D, B का चित्रफल A, D, E का चित्रफल तो अब की बार हम क्या ले रहे हैं अब की बार ये वाला तरबुज और ये वाला तरबुज ले रहे हैं तो A, D, E का छित्रफल और इधर लिया है हमने C, D, E का छित्रफल तो यहां भी यही करेंगे हम एक बटे दो अब A, D, E का छित्रफल लिया है पहले हमने एधर आधर लिया था अब इधर आधर ले रहें A, E A, E आधार हो गया और लंब बत उचाई अब इस लाइन पर लंब बत है हमारे पाद डीजी तो यह डीजी लेंगे इधर भी यही करो एक बटे दो आधार लेंगे इसका E, C और लंब बत उचाई वो यह होगी डीजी क्योंकि यह लंब बत उचाई है यह वाली लंब बत उचाई इस पूरी लाइन पर है और इसको भी एक पर इस इससे यह काड़ देंगे डीजी से डीजी काड़ देंगे तो यह आएगा A, E, B, C यह थर्ड आया अब यहाँ से देखिए आप A, A, D, E अंसतों पहले ही बराबर थे और हरैना समीकाण एक के हिसाब से बराबर है इसलिए यह पूरा इसके पूरे के बराबर है तो इसलिए यह इसके बराबर है तो यहाँ लिखोगे समीकाण एक दो तीन से एक दो तथा तीन से यहाँ लिखोगे यही लिखतोगे AD बटे DB बराबर AE बटे EC और हैंस प्रूब इत्ते सिद्धम लिखे देना या HP लिखे देना ठीक है तो ऐसे आपको यह प्रमे करनी है प्रमे एजी है ज्यादा कठे नहीं है आधार भूत समानपादी प्रमे इसको बोलती है या तो यह लिखा हुआ आजाए या यह लिखा जाएगा किसी तुर्भुझ की एक बजा के समानंतर खिची गई लेखा अन्य दोनों बजाओं को समान अनुपात में ब्रिवाजित करती है तो यह तो समानंतर दे ही रखा है यह और यह समानंतर है तो यह तो दिया है और यह सिद्ध करना है AD बटे DB और AE पे लंब डालाए ये और एसी पे लंब डालाए डी जी ये इतना किया है और फिर ये एक ही आधार इसी आधार पे एक ही आधार तता दो समानंतर लेखाओं के बीच बने तर्वज के छेतर फल बराबर होती है तो इसी आधार पे ये वाला तर्वज बन लाए और इसी आधार और यह दौनों समानैंतर हैं यह लिए적 corn का ऑदिटिव्यार्ट के बराबर हो ऑझे प्ररस्ट बाले सेकेंड समीगण में क्या किया है यह क्심 आए तो इस में आधार्री हमंबातू शाय जाए इसमें आएक प्रतिक्हें ये याएगि क्योंकि पूरे प्लंब है तो यह ऐसे करके एक बड़े दो नम बोतुं चाहिए तो ही आएगा अब अबकी बाद यह वाला all लिया है और यह वाला at starch a.s and इसका लिया साथ हार यह और लंबोतु चाहिए और इसका लिया आए एक बड़े दो आधार ये और लंबो तूचाई ये ही रहेगी क्योंको पूरी लाइन पर लंबो बता है तो ये कट जाएगा लंबो तूचाई और एक बड़े दो यह आएगा फिर आपको लिखना है समीकान एक दो तीन से डारेक्ट ये बरावर ये ठीक है तो ऐसे ये अधर्बू समानपार्थी प्रमे आपको सिद्ध करनी है और छे नंबर में आ सकती है अच्छी तरह से देखो फर्स्ट प्रमे इसके ज़्यादा चांस होते हैं तो क्योंकि आप छो च्छोटे बच्छों के लिए है ना चोटी-चोटी प्रमे आगे के पाइसे ऐते ये तो आज आपने 11.1 एक साइक ग्यारा पॉन्ट एक प्रमे अच्छी तरह से देखी तो आज के लिए इतना ही काफी है कल लास्ट वीडियो में इसके बाद वाला जो वीडियो बना रहे हैं उसमें इस प्रमे से related question देखना और आप लोगों को दोनों वीडियो देखने चाहिए क्यों फर्स्ट वीडियो में हम बता रहे हैं यह प्रमे और इससे बाद वाला जो वीडियो होगा उसमें हम आपको अभी इससे related question बताएंगे इससे सम्मधित तो आप एक वीडियो देख लेते हैं दूसरा निट देखते हैं तो आपका लॉस होगा इसलिए दौनों वीडियो को अच्छी तरह से देखा करो